आप सब को मेरा नमस्कार अभी समाचार आया है कि विपक्ष की और से भारत के राश्टुपती के चुनाओं के लिए मेरे आदर्ने पिताजी श्री यश्वन सिनाजी को प्रत्याशी घोशित किया गया है मुझे अब बहुत लोगों के फोन आ रहे हैं और मीडिया के भी बड़े प्रशन आ रहे है मैं आप सबसे यही निवेदन करूँगा कि इस समय आप मुझे एक पुत्र के रूप में न देखें इसे एक परिवारिक मामला न बनाए मैं भारत्य जनता पार्टी का एक कारे करता हूँ हजारी बाग से भारत्य जनता पार्टी का सांसद हूँ मैं अपने सम्विधानिक दायत को पूरी तरीके से समझता हूँ और पूरी तरीके से इसे मैं निभाओंगा आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद जै जाग्र